राश्तिश्वम्श्वक्षंग के सरसंग चालक रद्धे मोहनभागवज्य और इस पुस्तक के लेखक द्वय बेरमित्र त्रिवुदय माहोरकर्जी श्रीचुरायू पंडिज्य यम रूपा पुब्लिकेशन के पब्लीशर त्रिकपीश्जी महरा इस सभागार में उपस्थित सभी सम्मानित देवियों युम सज्यनों हम सब यहां पर प्रखर स्वतंता से इनानी और प्रबल रास्टवादी है स्वातंत्र वीर सावरकर्ण के जीवन पर लिखी एक पुस्तक का विमोचन करने के लिए एकत्रित हुए है मैं कह सकता हूँ इस पुस्तक के बारे में यह पुस्तक बहुत ही परिश्रम और शोद के बाद तयार की गई है मैं इस किताब के लेखक तरी उद्य माहुरकर जी और साथी साथ उनके साथी लेखक चुराई पंडिजी को इस प्रकासन के लिए अपनी हारदिक बढ़ाई भी देता हूँ और भविश्य के लिए मैं अपनी उन्हें हारदिक शुपकामनाई भी देता हूँ उद्य माहुरकर जी को जो हम केवल एक वरिष्ट पत्रकार के रूप में जानते थे राइनेटिक विश्लेशक के रूप में जानते थे प्रतिभाचाली लेखक के रूप में जानते थे लेकिन जिस तरीके से उन्होंने ये पुस्तक लिखी है मैं कहता हूँ वेल रिसर्च यह उस तक महुरकर जी ने लिखी है तो मैं समझता हूँ कि शायद इसके बाद लोग आपको एक प्रामाडी कितिहास कार के रूप में जानेंगे ऐसा मेरा विश्राथ है बीर सावरकर जी जैसे रास्ट चनायक के बारे में पढ़ना, समझना और लिखना कोई यह आसान बात नहीं है बीर सावरकर के जीवन के इतने आयाम है इतने आयाम है कि उसे एक किताब में समाहित करना यह बहुत ही चुनोती पूर्ण काम है ऐसा मैं मानता हूँ पर माहुरकर जी को मैं बढ़ाई देना चाहता हूँ चुराई पंडित जी को इनको भी कि दोनों ने नो सिर्फ इस काम को सफलता पूर्बक पूरा किया है बलकि एक ऐसी किताब उन्होंने लिखी है जो सावरकर के जीवन से जुड़ी ब्रहंतियों को नो सिर्फ दूर करेगी बलकि उसे सही रूप में प्रस्तुत करने में भी अपनी महत्पुन गोमिका का अंदर वाह करेगी एक कहावत है कि जब तक शेर अपनी कहानी खुद नहीं कहता तब तक शिकारी महान बना रहेगा और बीर साबरकर जीके जीवन के कहानी बड़े लंबे समय तक उन लोगों द्वारा बताईगे जो एक खास विशारधारा से प्रभवीत थे अत्वा एक खास विशारधारा के लोग थे इवरे हमारे देश में एक बड़त तबका बीर साबरकर के जीवन यात्रा को उनकी विशारधारा को नो तो सही तरीके से समझ पाया है और नो उनकी देश वक्त उनके महान व्यक्तित को समझने की उसने कोशिच की है और मैं कहना चाहता हूँ कि उनके महान व्यक्तितों और उनकी देश वक्ति से वो अपरचित रहा है पर मुझे बहुत खुशी है कि पिछले कुछ वरसों में वीर साबरकर जी के जीवन पर कुछ लोगों ने बहुत ही कड़ी मेहनत की है अच्छा शोध कारे भी किया है और एक इमानदार विसलेशन दून होने किया है जिसका नतीजा यह है कि आज वीर साबरकर के जीवन पर कुछ अच्छी और सोध परक किताबें हम लोगों को पढ़ने को मिल जाती है और मैं आज़ा करता हूँ कि यह किताब भी त्रिंखला में एक वैलेबूल एडिशन बनेगी ऐसा मेरा विश्वास है और मैं मानता हूँ कि जो हमारे रास्टनायक हैं कि व्यक्तित्व और कर्तित्व को लेकर आप एक वाद पर्तिवाद यह तो कर सकते हैं डिफरेंस आप उपीनियन आपकी हो सकती है मगर उन्हें एक है द्रिष्टि से देखना किसी भी सूरत में इसे उशित नहीं कहा जा सकता किसी भी सूरत में इसे न्याय संगत नहीं माना जा सकता वीर शावरकरजी एक महान स्वतंता सेनानी थे इसमें कहीं दोमत नहीं है उन्होंने किसी भी विशारधारत के शच्छ में ते देखकर राश निर्वार में उनके योगदान को अंदेखा करना अपमानित करना ये कैसा काम है इसे मैं मानता हूँ कि कभी माफ नहीं किया जा सकता है और वीर सावर कर भारत इधियाद के महानायक थे हैं और भविश्य में भी वह महानायक रहेंगे इसे कोई रोप नहीं सकता है आप खुद सोचिए कि देश को आजाद कराने का उनका इरादा कितना मजबूत रहा होगा कि अंगरेजी हुकुमत ने हैं उन्हें एक नहीं बलकि दो दो बार आजी वन कारवास की सजादी थे ऐसे प्रखर रास्टवादियों डेश भक्त के उपर सवालिया निसान लगाने की कुछ लोगों की विशेश बिशारधारा से प्रभावीत होने के कारण की जाती है तरद्य अटल भी हारी बाज़ पही नहीं है बीर सावरकर जी के बारे में उन्होंने कहा था सावरकर का मतलब यह होता है तेज सावरकर का मतलब यह होता है त्याग सावरकर का मतलब यह होता है तब सावरकर का मतलब यह होता है तारूने और सावरकर का मतलब यह होता है तरक मैंने कभी भी सावरकर जी नहीं नहीं कहा कि हमारी बातों को आप मानने के लिए मजबूर हो किसी को कंपेल किया हो नहीं डिसकुसंस में तर्क में भी शाबर कर जी का विश्वास रहा है ऐसे भी द्रिश्टांग पढ़ने को मिलते है उन्होंने कहा था अटल विहारी बाजपेई जी ने शाबर कर एक व्यक्ती नहीं है एक विशार है वो एक शिंगारी नहीं है वो एक अंगार है वो सीमित नहीं है बलकि वो एक विस्तार है यह अटल विहारी बाजपेई ने शाबर कर जी के वारे में कहा रहा डेवियों सज्जनों वीर सालवर कर एक प्रखर करांटेगारी थे भारती विचार के साथ था तो ये पच्मी करांटियों और करांटेगारियों के विचार से भी प्रभावित थे शायद आप मेंसे कुछ लोगों की इस बात की दानकारी होगी कि मेजनी और गैरिबॉल्डी जैसे इटेलियन करांतिकारी वीरों के विचारों का उन पर एक बहुत ही असर था और ये मानते थे कि भारत को आजाद कराने के लिए ससस्तर करांती का भी विकल्प खुदा रहना चाहिए था ये बहुत ही असपस्ट सोच वीर साबर करकी थी और इस दिश्ट से उन्होंने मित्र मेला अभिने भारत सोसाइटी का गठन किया ताकि वो अपने जैसे अंड़करांतियों के साथ भी वकाम कर सकें कुछ लोग वीर साबर करको नाजीवादी और फाशीवादी होने का आरूप लगाते हैं खाफतार पर वे लोग इस प्रकार का अलोप लगाते हैं जो मार्टशवादी या लेन्वादी विचारों से प्रभावीत रहे हैं या आज भी हैं सच्चा यह है कि वीर साबर कर हिंदुत के विचार को मानते थे मगर नो तो हिंदुवादी थे ना फासी वादी थे ना नाजी वादी थे बलकि वे सीधे सीधे यथार्थ वादी थे और राश्ट वादी थे अपने भाश्रों में और लेखन में उन्होंने बहुत विस्तार से अपने विशारों को बहुत ही बेवाकी के साथ उन्होंने रखा है यदि हम उन्हें पढ़ें तो पाएंगे कि वे उस वक्त मौझूद हर तरह की वे अस्था की चर्चा जरूर करते थे वे बुल्सेविक रेवलुशन की भी बात करते थे तो डिमाक्रेशी की भी हेल्दी डिमाक्रेशी की भी वीर सावरकर जी चर्चा करते थे साबरकर के लिए रास्ट कोई एक राइनेटिक इकाई नहीं थी केवल एक पॉलिटिकल इंटिटी नहीं थी बलकि एक कल्चरल इंटिटी थी एक सांस्कृतिक इकाई थी उनका विचार था कि सांस्कृतिक समानता है रेश्ट के रास्ट के निर्माण में रास्टरवाद की भावना को मजबूत तरने में महत्मुन भूमिका निभाती थी यह उनके अस्पष्ट सोच थी उनके लिए एक आदर्स राज और सरकार वो था जहां नागरिकों के भी सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान के आधार पर कोई भेदभाव नहों मैं फिर से दोराना चाहता हूँ उनके लिए एक आदर्स राज और सरकार वो था जहां नागरिकों के भी सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान के आधार पर कोई भेदभाव नहों यह वीर सावरकर जी का विशार था साथियों हमें वीर सावर करके हिंदुत के विशार को गहराई से समझना होगा और उनके लिए हिंदू सब्द एक या पंत या मजहब से जुड़ाना होकर भारत की जूगरिसकल और कल्चरल आइडेंटिटी से जुड़ा हुआ था और उनका हिंदुत का विशार संस्कृतिक राष्टवाग की विशार धारा से जुड़ा हुआ था जो यह मानता था कि सिंधु के इस पार रहने वाले हिंदू हैं और यहां की संस्कृति भी हिंदू है जो लोग इस भारत भूम के अपनी पुंडभूमी पित्र भूमी या मात्र भूम मानते हैं वे सभी हिंदू हैं यह सावरकरजी का विशार है चाहिवे किसी भी मजहब को मानते हूं यदि उनकी दिष्ठा भारत की संस्कृति और संस्कारों में है तो वो हिंदू है यह उन लेकिन बीर सावरकर जी कि इन सब सारी विशारों के कारण जो उनसे नफरत करना मैं समरता हूं इसके ओचित को कोई सी कारण नहीं करेगा साथियों सावरकर के लिए देश सब से पहले था वे बड़ी बेवाकी इससाथ कहते थे कि भारत का किसी भी देश से संबन इस बात पर नर्वर करना चाहिए कि हमारे रास्टी हित और सुरक्षा नीट के वो कितना अनकूल है यह कैशी सरकार है इससे कोई फरक नहीं पड़ है यह कैसा प्राग्मेटिजम है जो आज की दुनिया की डिप्लमेसी की एक नई करेंशी है इसलिए मैं यह वानता हूं कि वीर सावरकर वीश्वी स्वताब्दी के भारत के सब से पहले और सब से बड़े सैन कूटिनी तिक सामरिक वीशेश शग्य है जिन्होंने आजार भ खिलाफ जूट फैलाया गया बार बार यह वाप कही कि उन्होंने अंगरेजी सरकार के सामने अन्यकों मरसी पेटीशन फाइल की है यादिस hotter लेके सच्छाई है कि मरसी मर्शी पेटिशन फाइल करो महात्मा गांदी के कहने पर मर्शी पेटिशन फाइल की थे और महात्मा गांदी ने अपनी तरफ से अपिल की थी उन्होंने कहा था यदि सावरकर्णी को रिहा किया जाना शाहिए जैसे हम शांति पूर्ट तरीके से आजादी हासिल करने के लिए आंदोलन चला रहे हैं वैसे ही सावरकर जी भी आंदोलन चलाएंगे यह बात महत्मा गांधी जी ने कही थी लेकिन उनको बदनाम करने के लिए इस परकार की कोशिश की जाती है कि मर्शी पेटिशन फाइल की थी उन्होंने शमा या चना मांगी थी अपने रिहाई की बात कही थी यह सब तारी बातें बेवनियाद और गलत है सावरकर ने भारत के लोगों को गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए प्रेरिज किया था उस समय देश में परचले चुआ चूँट की कुपर्था के खिलाफ उनके विचार और कारे दोनोंने डाक्टर अमबेडकर को भी प्रेरिज किया था उन्होंने हमेशा सहबोज अंतराज्जी और अंतराश्टी विवाह और विरवाव विवाह नारी शिक्षा मंदिरों में सभी जातियों के प्रवेश के लिए लड़ाई लड़ी है वे सही माइनों में एक सोसल रिवाल्यस नहीं थे राश्टबाद सावरकर की विचारधारा का अभिन अंग था पर मानवता उसका आधार था भारत को साथियों भारत को सामरिक और सांस्कृतिक रूप से एक जुट रखने में उनका प्रयाफ कभी भूलाया नहीं आ सकता है लेकिन कुछ लोग तो इस सीमा तक नफरत करते थे मुझे आध है कि 2003 में भारत की संसद में एक वीर सावर करके चित्र का अनावरन होना था बहुत सारी राजिनितिक पार्टियों ने उसका बाइकाट किया कि अबल पूरो परधान मंत्री क्षंदर से खरजी उसका अरकम में सम्मिलित हुए थे ऐसे ही पोर्ट ब्लेयर में जब एक प्लाक लगवाया गया था तो दूसरी सरकार ने आने के बाद उस प्लाक को जो हटवा दिया इस सीमा तक नफरत साथियों साथ आप लोगों को इस बात की भी जानकारी होगी कि जब 1942 में कांग्रेश राइट अफ सेल्फ डिटर्मिनेशन के प्रस्ताव को पारिद किया तो वीर साबरकर ने उसका मुखर विरोद किया क्योंकि वे जानते थे कि इसका क्या दूसरी परिणाम होगा उसी साल कांग्रेश ने यह प्रस्ताव भी पारिद किया था कि अंग्रेश भारत शोने मगर उनकी फोग यहीं रहेगी इसका भी साबरकर ने ड़क्तर विरोद किया मैं मानता हूँ कि उदय माहरकर जी और चिरायू पंडित कि यह किताब वीर साबरकर के नई और सही रोशनी को नई और सही रोशनी में देखने में हम सभी की मदद करेगी मेरा सबस्ट मानना है कि साबरकर एक व्यक्ती नहीं थे वो विशार थे जो उनकी मृत्यू के इतने साल भी जाने के बावजूर भी आज भी जिन्दा है और जैसा अब कुड़े महरुकर जी ने कहा आगे भी जिन्दा रहेगा और उनकी विशार धारा के अनुयाईयों की संख्या निरन तर बढ़ती रहेगी और मुझे लगता है कि हमारे देश के विद्वानों को सावरकर पर अधिक से अधिक रिसर्च करने की आवश्यक्ता है और ऐसी कई और पुस्टकें हमको लानी होगी तब जाकर सही तरीके से लोग उनकी विशार को समझ पाएंगे उनकी कृतियों को अच्छी तरफ तमझ पाएंगे यतने महान विशारक और कांथिकारी की विरासत के साथ कियेगे गलत को सही करने का केवल और केवल यही तरीका है और कोई दूसरा तरीका नहीं है हमारे लिए सावरकर विशार है भारत के साहत का हमारे लिए सावरकर विशार है भारत के सम्मान का भारत के साहिमान का सावरकर विशार है हमारे सामर्थ का सावरकर विशार है सैयम का और सावरकर विशार है भारत के सनातन का वह सनातन जो नितन हुतन है और शेर पुरातन है कारकम में हमारे सरधेत तरसंग चालक यहां पर मवचूद हैं और मैं समचना हूं कि हमें से जितने लोग हैं मौझुद हैं सावरकर जी के बारे में उनसे ज़्याराद धेहन और किसी का नहीं हो सकता विस्तार पुर्बक दावरकर जी के बारे में है उनका विशार हम सब को सुनने को मिलेगा और आगे का मारदर्शन भी तरदे सरसंग चालग जी का हम सबी को प्राप्त होगा इन्ही सब्दों के साथ मैं पुनहां उद्य महुरकर जी को चुराईव पंडित जी को अपनी क्रणी को चालग जी कmos बारे मारदर्व पंडित जी को नी को इंप जी कर्णी को चुराव जी को आवरकर जी को प्राप्त हों किया है